The topic now is your Articles. Articles क्या होते हैं? सब जानते हैं. A and the. यह तीनों Articles होते हैं. आज हम इनकी details पढ़ेंगे और यह देखेंगे कि यह कहां कहां पर कैसे use होते हैं और किस तरह के Errors आ सकते हैं आपके competitive exams में जहां पर आप देख सकते हैं कि हां यह सगी है यहां पर यह नहीं है. Articles मेंडी दो तरह के होते हैं. First is your indefinite article and the second one is your definite article. Indefinite article है हमारे A और An और definite article है हमारा The. Definite मतला particularly. जब आप particularly किसी चीज की बात करते हैं, definitely किसी चीज या किसी इंसान के बारे में बताते हैं तो वो होता है हमारा article The. जिसे अगर बहुत सारे pen पढ़े हैं और हम कहते हैं एक pen देना, तो यहां पर हमने नहीं बताया किसी को definitely कि हमें कौन सा pen चाहेंगे. So give me a pen. लेकिन अगर आप definitely उसे बताते हैं कि हाँ, मुझे लाग रण का pen चाहेंगे, तो वहाँ पर हम use करेंगे article The. Can you give me the red pen? तो यहां पर the article के use करने से हमें यह पता चला कि हमें definitely या particularly किस कलर का pen चाहेंगे हैं. ना सिर्फ चीजों के लिए, बलकि हम लोगों के लिए बेस्तिमाल मेर सकते हैं. जैसे मैं कहती हूं कि call a boy, तो कोई आप जाकर किसी भी एक लड़की को बिला सकते हैं, लेकिन अगर मैं कहती हूं कि call the boy who is wearing the blue shirt, तो आप देखेंगे उन 10-11 लोगों में से कौन सा ऐसा जिसने blue shirt पहनी है, तो यहां पर article the is showing you something definitely or particular. आर्टिकल a और an यह definitely नहीं दिखाते हैं, तो लेकिन इनका usage अलग अलग है, कहीं पर हम an use करते हैं, कहीं पर a, वो हम आगे देखेंगे, लेकिन articles जो होते हैं, यह सब nouns के साथ use होते हैं, और singular noun के साथ use होते हैं, मैं 10 चीजों क मिला कर एक आर्टिकल a and के दो नहीं लगा सकती, एक चीज के लिए एक ही आर्टिकल उस होगा, so the articles are used with nouns and that too with a singular noun, very important and you have to be very careful about it, now we will proceed with the articles a and and, first of all let's talk about an article and, बदा सकते हैं, article and हम कहां यूस करते हैं, एलियू, one, article and, सही कहां, कई लोगों का कहना है कि article and हम A, E, I, O, U के साथ use करते हैं, जो कि हमारे bubbles, to some extent मैं कह सकती हूँ, लेकिन 100% ये बात सही नहीं माली जाती, अब कुछ चीज़ें चेंज हो गई हैं, जिसके इसाब से, हम सिरफ bubbles के साथ ना चाहकर, हम wobble sounds के साथ आते हैं, यानिकि article and, it comes with all the wobble sounds. Sounds मतला, wobble sounds क्या रहती है, हम सबने school में पढ़े हैं, जिसे हम हिंदी पे पढ़ते थे, अ-पा, इ-ई, उ-उ, ए-ए, ओ-ओ, और अंथा. अब, यह जो हमारे पांच wobbles हैं, यह पांच wobbles हमें इन में से यह बारा आवाजे निकालते हैं, जैसे अगर मैं आपको example दो, एक है शब मेरा ant, दूसरा है arm, तीसरा है America, और आखरी में apple, अगर आप देखें तो यहां पे wobble आपका एक हीर है, एक, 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 लेकिन यहां तीनों जगा, चारों जगा यह अलग-अलग साउंस निकाल रहा है, यहां पर यह दे रहा है आपको आवाज एकी, ant, यहां पर यह दे रहा है आम, आखी, यहां यह दे रहा है अमेरिका, अखी, और यहां पर आपल, अखी, तो एक ही बर्ड है लेकिन sound चार्ट दे रहा है, तो उसी तरह से हम सरफ इन वबल्स पर नहीं जाते हैं, वबल्स के लाबा हम ये देखते हैं कि या ये वबल्स इन बारा में से कोई आवाज निकाल रही हैं या नहीं, कुछ वबल्स ऐसे होते हैं जो ऐसी वोज नहीं निकाल हम वबल्स बारा दे, उनके साथ एर हम दूस्रे अटिकल्स लाएते हैं. So, first, it comes with all the vowel sounds and these are your vowel sounds. After that, it comes with the silent, herb sound. जब भी कही पर किसी लाइन में किसी वोड में हो की अवाज सालें है और हो की अवाज सिरफ एक ही वोड निकालता है वो है है अगर यह वोड है लेकिन आपको हो की साउंड नहीं आ रही है यहां पर हो की अवाज सालें है यहां पर हो की अवाज सालें है तो इस केस में हम यहां पर अर्टिकल आ यूस करेंगे नहीं हो यहां दो आपेंगे दिक आपर आप्र नहीं है अवार्टिकल साइघक और में की अवाज स्वेशना उहाज स्वेशना अवाज पर लोड़ा अवाज सालें है इस आपको ड्यों नहीं वाज़खीशना अगर वो आपको बोगल का सांद दे रहे हैं तो उनके साथ हम हमेशा article N लगाते हैं, अगर मैं कहूं राम is, अगर मैं कहूं राम is dash BA, BA is an abbreviation for bachelor's of arts, लेकिन यहां पर यह आपको वॉबल की आवास दे रहा है या नहीं? BA, BA, BA दो वॉबल की आवास नहीं होती, that means यहां पर हमारा article अ आईता, but Sonu is dash MBA, MBA means Masters of Business Application, अब यह आपको क्या आवास दे रहा है? MBA, A, और A, एक वॉबल होता है, so that means इसे जहने हाँ article N लगाते, के, that means Ram is A, BA, but Sonu is N, M, BA. तो जब भी एक अबरिवेशन आपको वॉबल का सांद देगा, उससे पहले हमेशा आटिकल N लगाते, अब अपने आगले आटिकल पर चलते हैं, जो कि आटिकल O, next is article O, let's see where it comes, first it comes with all the consonant sounds, जितनी भी consonant sounds होते हैं, मोवल्स के लाबा, वो सब consonant sounds होते हैं, उनके साथ हम आटिकल O use करते हैं, second, चलते हैं, उनके सांद आटिकल झालते हैं, अगर कोई वर्ड आपका पांच वावल्स A-E-I-O-U से शुरू हो रहा है लेकिंग वो आपको वावल के सामना दरेकर व और यो के सामन दे रहा है in that case we will use article and within and you have to be very careful because these kind of sentences you get in your competitive exams वहां पर इन वावल्स के साथ आपको गलत article दिया हो सकता है for correcting the error or maybe in the full of the blanks like if I say dash umbrella and dash university so let's see this like umbrella and university here if we see umbrella this is giving you a sound और एक पोवल की sound है that means इसके साथ article आना आएगा यहां गर आं लेखते हैं university it starts with you which is one of the vowels but it is giving you university your sound और यहां गर आएगा बोवल की साथ नहीं है that means in this case we will use article let's see another example if I say do you have dash orange or first is do you have dash orange यहां पर क्या आटिकल है the orange or is a vowel sound यहां पर आम यूस करेंगे article and do you have an orange but if I say do you have dash one rupee note starting with a vowel but it is giving you वसंद one rupee note तो उसकेश में यहां पर article and नहीं बलकी a item so this is something about the articles a and a so let's proceed to article the in the next chapter